प्याज export बैन होने के बाद किसानों को लाखों रुपए का नुकसान सहना पड़ा है। दरअसल महाराष्ट्र कांदा उत्पादक संगठन के अध्यक्ष भारत दिघोले का कहना है कि ज्यादातर किसान एक सीजन में 200 क्विंटल से अधिक प्याज पैदा करते हैं। अगर इतना भी औसत माने तो हर किसान को तीन से चार लाख रुपए का नुकसान हो चुका है। सरकारी रिपोर्ट भी बता रही है कि दो महीने में ही प्याज का दाम आधा हो गया है। पाँच साल पहले जब खेती करना आज के मुकाबले सस्ता था, तब जनवरी 2020 में प्याज का दाम तीन हजार दो सौ बयालीस दशमलव छह सात क्विंटल था, जबकि तक देश भर की मंडियों में दस लाख इक्कीस हजार सात सौ चौवन दशमलव चार चार टन प्याज की आवक हुई थी। यह भाव किसानों को मिल रहा था, लेकिन अब export बैन के बाद जनवरी 2024 में प्याज का दाम गिरकर एक हजार सात सौ दस दशमलव एक सात रुपये प्रति क्विंटल ही रह गया है, जबकि खेती 2020 के मुकाबले महंगी हो गई है। export बैन से ठीक पहले नवंबर 2023 में देश भर की मंडियों में नौ लाख अठहत्तर हजार पाँच सौ तेईस दशमलव पाँच सात टन प्याज की आवक हुई थी, जबकि दाम तीन हजार चार सौ तैंतीस दशमलव नौ आठ रुपये प्रति क्विंटल था, जो कि सात दिसंबर को export बैन होते ही गिरकर आधा हो गया। कृषि मंत्रालय की एक रिपोर्ट के अनुसार जनवरी 2024 में 10 तारीख तक देश में चार लाख दस हजार पाँच सौ साठ टन प्याज की आवक हुई है। अब इस घाटे की भरपाई कौन करेगा, केंद्र या राज्य सरकार? फिलहाल किसानों के घाटे की भरपाई के लिए अब तक सरकार सामने नहीं आई है। आपको बता दें कि सबसे ज्यादा नुकसान महाराष्ट्र के किसानों को हो रहा है, क्योंकि यह देश का सबसे बड़ा प्याज उत्पादक सूबा है। देश के कुल प्याज उत्पादन में इसकी हिस्सेदारी करीब तैंतालीस प्रतिशत है। इस बात की तस्दीक प्याज आवक ही रिपोर्ट भी कर रही है। जनवरी 2020 में देश भर की मंडियों में दस लाख इक्कीस हजार सात सौ चौवन दशमलव चार चार टन प्याज की आवक हुई थी, जिसमें पाँच लाख पैंसठ हजार पाँच सौ पचहत्तर टन हिस्सा अकेले महाराष्ट्र का है। साल 2024 की 10 जनवरी तक देश भर में चार लाख दस हजार पाँच सौ साठ टन प्याज की आवक हुई है, जिसमें से दो लाख इक्कीस हजार चार सौ इकहत्तर टन हिस्सा अकेले महाराष्ट्र का है। इसीलिए export बैन के खिलाफ केंद्र सरकार का सबसे ज्यादा विरोध महाराष्ट्र में ही हो रहा है। जनवरी 2023 में प्याज के दाम काफी घट गए थे। कई मंडियों में राज्य सरकार एक दो रुपए किलो पर प्याज बेचने को मजबूर थे। विपक्ष प्याज लेकर महाराष्ट्र विधानसभा पहुंच गया। ऐसे में दबाव में आई राज्य सरकार ने किसानों के लिए प्याज सब्सिडी की घोषणा की थी। फरवरी और मार्च दो महीने में हुए नुकसान की सब्सिडी देने का सरकार ने फैसला किया। इसके तहत प्रति क्विंटल 350 रुपये प्रति क्विंटल की सब्सिडी देने की घोषणा की थी। एक किसान के लिए अधिकतम सीमा 200 क्विंटल रखी गई थी, लेकिन इसकी पूरी सब्सिडी सभी किसानों को अभी तक नहीं मिली। सवाल यह है कि क्या सरकार export बैन से हुए नुकसान की भरपाई के लिए इस तरह का कोई फैसला फिर लेगी या फिर किसानों को अपने हाल पर छोड़ देगी। Bureau report, Market Times TV.